नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं अपने यूट्यूब चैनल Bpositive में और शुरू करते हैं द IndianExpress newspaper का डिस्कशन। आज है 7 ऑफ मई 2022 और सबसे पहले वहीं आपका स्वागत है एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां पे हम थोड़ा सा एंटरटेनमेंट लेते हैं, थोड़ी सी मस्ती करते हैं, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन लेते हैं और बहुत सारी नॉलेज गेन करते हैं। तो आइए सबका स्वागत है और शुरू करते हैं। तो शुरुआत करते हैं कल, चलिए कुछ थोड़ा सा एंटरटेनमेंट कर देता हूँ आपका। कल ही मैंने मूवी देखी हीरोपंती, हालांकि काफ़ी बर्दाश्त करने के बाहर थी बट चलो देख ली, काफ़ी अच्छा एक्शंस देखने को मिले। उसमें आपको पता ही है कि टाइगर श्रॉफ का एक जो डायलॉग रहता है कि हीरोपंती सबको आती नहीं फलाना ढमका, तो कुछ लाइनें उसमें मैं भी जोड़ना चाहता हूँ। <laughs> हो सकता है आप अपने आप को इसमें से एंटरटेनमेंट के लिए कुछ निकाल लेना कि जो हीरोपंती है वो सबको आती नहीं, टाइगर श्रॉफ की जाती नहीं, और क्या करें हम जैसे स्टूडेंट को भाती नहीं। चलिए बाकी अपना ख्याल रखिए और शुरुआत करते हैं आज के सेशन का। तो आज के सेशन में सबसे पहले आपको पता ही कि जो IndianExpress newspapers हैं उसका और एडवर्टाइजमेंट का बहुत ज़्यादा घोलमेल है, मतलब ये अब इस रिश्ते को क्या नाम देने वाली बात है। तो पहले पेज पे उन्होंने एडवर्टाइजमेंट दिया है। चलिए बात कर लेते हैं इसमें भी हमें क्या इन्फॉर्मेशन मिल सकती है। तो गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु जिस, जिसके सीएम हैं एम के स्टालिन, उन्होंने अपने एक साल का जो गवर्नेंस उसको बताया है। बहुत सारी बातें हैं कि हमने वीमेन एम्पावरमेंट के लिए क्या क्या किया है, एजुकेशन एम्प्लॉयमेंट के लिए क्या क्या किया है, हमने हेल्थ के लिए क्या किया है, वाटर सप्लाई के लिए क्या क्या किया है, फार्मर्स वेलफेयर के लिए क्या किया है, सोशल जस्टिस के लिए क्या किया है। तो ये एक्चुअली ये जब हम कभी जैसे uspc के एग्जाम्स हो गए या कहीं कोई आंसर राइटिंग कर रहे हैं या कोई भी ऐसे लिख रहे हैं रिलेटेड टू गवर्नेंस की गवर्नेंस में क्या क्या होता है, तो हमें ये मतलब पॉइंट्स हम जैसे आप देख रहे होंगे ना, जैसे स्पोर्ट्स हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, फॉरेस्ट हो गया, तो ये पॉइंट्स पे हम कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। तो मतलब अगर हमें एक थीम लाइन मिल जाएगी, एक टॉपिक का मतलब सब, सब सेक्शन पॉइंट मिल जाएगा, तो उस पर हम कुछ ना कुछ लिख सकते हैं। तो इस वजह से मैंने सोचा कि डिस्कस कर लें इंडस्ट्री में क्या क्या किया, रिलीजन और कल्चरल के लिए क्या क्या किया, तो ये बताया गया है। आपको याद रखना तमिलनाडु के जो सीएम है वो एम के स्टालिन है, ठीक है। तो ये पहला था। दूसरा फिर बहुत सारे एडवर्टाइजमेंट है, टेंडर्स नोटिस हैं, जो कि हम आपसे कभी डिस्कस करते ही नहीं। चलिए आगे बढ़ लेते हैं, मेन पेज पे आते हैं। पहले पेज पे, सबसे पहले पेज पे सबसे बड़ी खबर तो ये है हाईवे ड्रामा, उसको थोड़ी देर बाद में आपके साथ डिस्कस करेंगे। पहले बात कर लेते हैं सोशल मीडिया पोस्ट पर, जो कि एक, अभी आपको पता ही है कि जो राणा दंपत्ति थे उनको पीएम जो अपने थे उनके एक वीडियो को टर्मोइल करके रिप्रेजेंट करने के लिए थोड़ा सा उनको सजेशन मिला, उनको चार्जेस लगाए गए, वो अरेस्ट भी हुए। अभी उनको बेल मिल गया है। बेल में कहा गया है कि जो सोशल मीडिया पोस्ट था इन दंपत्ति का वो या टेक्स्ट था, that is not comes under sedition law, ठीक है। तो इसमें कोई मतलब ऐसा नहीं है कि सेडिशन लॉ हो रहा होगा, इस वजह से उनको बेल मिल गई है। चलिए ये तो खबर थी, आपको मुद्दा समझ में आ गया। बात कर लेते हैं थोड़ा सा कि व्हाट इज़ सेडिशन लॉ। तो देखिए सेडिशन लॉ क्या है कि एक आईपीसी जो हमारा इंडियन प्रोसीजर कोड, वो जो प्रोसीजर होता है उसके 124 ए के तहत, सेक्शन ए ट्वेंटी फोर ए के तहत बोला जाता है कि कुछ ऐसी स्पीच या राइटिंग या visual representation which brings the government either into contempt or hatred. समझ रहे हो ना, मतलब ऐसी चीज़ें हम कुछ करते हैं जिससे कि गवर्नमेंट के लिए सेडिशन लॉ अप्लाई होता है। गवर्नमेंट, जब हम किसी गवर्नमेंट पे उंगली उठाते हैं या उनसे नफरत की भावना से कुछ बोलते हैं, वो हम चाहे लिखते हों या बोलते हों या अपने विजुअल कुछ हम ऐसा विजुअली कुछ ऐसा देते हैं जिससे कि उस गवर्नमेंट का कंटेम्प्ट, कंटेम्प्ट मतलब होता है अनादर, अब मानना जिसको बोलते हैं, मतलब जिससे बेइज्जती बोल सकते हैं सीधे सीधे शब्दों में। तो समझ गए होंगे कि सेडिशन लॉ कब काम करता है, इस तरीके से काम करता है कि अगर हम कुछ ऐसा एक्ट करते हैं जो कि गवर्नमेंट के को अनादर करता है और उसको नफरत फैलाता है उसके अगेंस्ट, तो होता है। बट कोर्ट ने कहा है कि ये ऐसा नहीं है। मैंने यहाँ पे, यहाँ पे देखिए लिखा भी है कि सुप्रीम कोर्ट ने वन ट्वेंटी फोर ए के तहत बोला गया है कि जो आईपीसी का होता है उसके तहत ये लोग आ, इस कैटेगरी में नहीं आते कि सेडिशन लॉ हो। सेडिशन लॉ के बारे में आप समझ गए। चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट। हम यहाँ पर जो मेन ड्रामा हुआ है कि हाईवे ड्रामा क्या है, बात यह थी कि काफ़ी समय की बात है, एक जो तजिंदर पाल सिंह बग्गा है जो कि बीजेपी के कार्यकर्ता मान लीजिए या लीडर है, ठीक है, इन्होंने इनके ऊपर एक इल्ज़ाम लगाया गया कि वो पंजाब जब गए थे तो पंजाब में कुछ इस तरीके से किया जिससे कि नोटोरियस एक्ट हो सकते थे या वहाँ पे दंगा हो सकता था, माइट भी इस तरीके से चार्जेस लगे कहाँ, पंजाब में। तो क्या हुआ कि पंजाब पुलिस ने वहाँ पर केस फाइल किया, मतलब पंजाब पुलिस के को केस फाइल करवाया गया। वहाँ से फिर एक इंस्पेक्टर थे, वो इनको अरेस्ट करने के लिए मुंबई, ए, दिल्ली आए। अभी आपको पता ही होगा कि पंजाब में भी आपकी गवर्नमेंट है और, और दिल्ली में भी आपकी गवर्नमेंट है, तो टाई अप हो गया। इसमें आगे चल के कोई और कुछ टॉपिक्स आएंगे, मैं वहाँ पे आपके साथ डिस्कस करूँगा। यहीं पे थोड़ा बहुत बता देता हूँ कि जो पुलिस आता है, हमारा पुलिस बल होती है, वो स्टेट लिस्ट में आती है। आपको मैंने बहुत पहले बताया होगा, अगर आप नहीं जाना होगा तो आप पहले से भी जान रहे होंगे कि जितने भी हमारे मतलब चीज़ें होती हैं, जैसे हेल्थ हो गया, एजुकेशन हो गया, पुलिस हो गया, वाटर एंड सैनिटेशन हो गया, एनवायरनमेंट हो गया, ये लिस्ट होती हैं जो कि कभी कोई स्टेट में आती है, कोई सेंट्रल में आती है, कोई कंकरेंट मतलब स्टेट और सेंटर दोनों उस पर पॉलिसीज बना सकता है। तो जो पुलिस फोर्स होता है it is come directly under state subject, ठीक है, तो स्टेट के अंडर में आता है। तो अगर एक स्टेट है तो वो दूसरे स्टेट की पुलिस को के बीच में ताल्लुकात नहीं हो सकते, इतना इंटरफेयर नहीं करता। बट कभी-कभी क्या होता है कि अगर कुछ ऐसा होता है तो वारंट इशू किया जाता है हाई कोर्ट के द्वारा या सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, और फिर एक स्टेट की पुलिस दूसरे स्टेट के बन-, बंदे को उस वारंट के तहत उसको अरेस्ट कर सकती है। तो यही मामला हुआ है यहाँ पर कि जो सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट ने दे दिया कि आप जाइए वहाँ पर उनको अरेस्ट कीजिए, और अरेस्ट किया है। तो अब वही पॉलिटिकली बातें हो रही हैं। तो I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। आगे भी इसके बहुत बहुत सारे आर्टिकल्स हैं, वहाँ पर भी मैं आपको थोड़ा सा और बता दूंगा कि क्या होगा। तो ये मुद्दा क्या था और कैसे पुलिस काम करती है वो आपको समझ में आ गया होगा। इसके बाद मैंने आपसे बोला था कि झारखंड के पीएम पर एक बार नोटिस जारी किया गया था, भेजे भेजा था, किसने भेजा था, इलेक्शन कमीशन ने, कि आप पर हम ना लगाएं चार्जेस कि आपने जो माइनिंग थी वहाँ पर गलत काम नहीं किए हैं, आप लिखित में दीजिए। तो अभी जो माइनिंग सेक्रेटरी थे उनके घर में ईडी रेड मार रहा है, तो वो सारी चीज़ें छानबीन चल रही है कि क्या कुछ घपला हुआ था या नहीं।
चलिए इसके बाद बात कर लेते हैं यहाँ पर कि despite Chopra gold COVID nineteen scarce keep top javelin coaches away. मतलब यही है कि जो हमारे नीरज चोपड़ा थे जिन्होंने बहुत ही मतलब हिस्टोरिकली गोल्ड जीता था टोक्यो ओलंपिक में, किसमें, जेवलिन थ्रो में, तो उनको कोचेज़ नहीं मिल पा रहे हैं, कोच नहीं मिल पा रहे हैं सही से उनको सिखाने के लिए, ड्यू टू आपको पता ही है पेंडेमिक जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से। तो अब जो federation athlete federation of India है ए एफ आई, वो बोल रहा है कि अब हम काफ़ी कीन हैं और हम सोच रहे हैं कि फिनलैंड जाएंगे, वहाँ से कोच लाएंगे चोपड़ा जी के लिए ताकि वो अच्छा और परफॉर्मेंस दे पाएँ। तो एक ये न्यूज़ थी। इसके बाद यहाँ पर लिखा है एक हमारे डिफेंस साथियों के लिए, <laughs> मतलब उनके लिए कि no more jostling on L A C. L A C L O C में आपको डिफरेंस पता ही होगा। एल ए सी होता है लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो कि चाइना के साथ हमारा है, ठीक है। L O C line of actual control है, लाइन ऑफ कंट्रोल है, और line of actual control L A C है चाइना के साथ है, एल ओ सी पाकिस्तान के साथ है। तो नो मोर जोस्लिन, जोस्लिन का अगर हिंदी में बोले तो होता है धकेलना या हाथों से अपना दम दिखाना, ठीक है। तो नो मोर जोश एंड ऑल करके होता है ना, तो ऐसा नहीं होगा। अभी अगर कुछ बात ऐसी होगी तो अफसर सीधे हॉटलाइन पे बात करेंगे, जो भी मुद्दे होंगे वो आपस में सुलझा लेंगे, ये कहना है वन जो नॉर्दर्न आर्मी चीफ हैं उन्होंने ऐसा बोला है। क्या नाम उनका, लेफ्टिनेंट उपेंद्र द्विवेदी। हालांकि ये इतना कुछ एग्जाम से पूछा जाता बट एक खबर है तो हमने आपसे शेयर कर दी। I hope आपको ये पूरा जो सेशन हो रहा होगा वो काफ़ी अच्छा लग रहा होगा, और प्लीज़ अपना मतलब काफ़ी टाइम दीजिएगा, काफ़ी कुछ इसमें सीखने को मिलेगा। जो वर्ड मीनिंग होगी वो भी हम करेंगे, और आपको पता ही है कि पहले फाइव वर्ड्स फॉर फन करके पूरा डेडिकेटली इसी को ध्यान में रखते हुए बनाया गया था कि हम कल को अगर न्यूज़पेपर डिस्कशन करेंगे English का The Hindu या इंडियन एक्सप्रेस, तो उसकी वर्ड मीनिंग हमारे जो साथी हैं उनको दिक्कत ना दे। तो वहाँ पे vatshika ma'am लेके आती थी, तो आप वहाँ पे भी जाके डे वाइज देखेंगे तो काफ़ी कुछ वर्ड मीनिंग उन्होंने तो बहुत डिटेल में वहाँ पर बताया है, तो आप जाके देख सकते हैं। बहुत अच्छे मतलब वो वीडियोस थे, पूरा सेशन बहुत अच्छा था। उन्होंने ओवरऑल पूरी जो, जो मतलब जो कि रेगुलरली यूज करता रहता है न्यूज़पेपर, वो सारी वर्ड मीनिंग वहाँ पे कवर कर रखी है। उनके साथ साथ उन्होंने बहुत सारी और इन्फॉर्मेशन भी दी है, तो you should go there and watch all those videos. कोई बात नहीं, नेक्स्ट खबर पे पढ़ लेते हैं। Tahir not only a conspirator but a active writer, court ने कहा है। देखिए ताहिर, आपको पता होगा बहुत दिन पहले दिल्ली में एक आ, क्या कहते हैं राइट हुआ था, अभी बहुत दिन पहले नहीं, मतलब शायद ट्वेंटी ट्वेंटी की बात है। तो वहाँ पर इमरान ताहिर जो थे उनको, सॉरी मतलब ताहिर हुसैन जो कि आम आदमी पार्टी के काउंसलर थे, अब फिर बाद में इस इशू का उनको हटा दिया गया था। तो जो ताहिर हुसैन थे उनको ऊपर बोला गया, अब चार्जेस हुआ था, उनको ऊपर चार्ज लगाया गया, और अब कोर्ट ने बोल दिया कि वो कंस्पिरेसी तो रच ही रहे थे, बट वो एक राइट राइटर मतलब होता है उपद्रवी, जो कि मतलब दंगे भड़काने वाले होते हैं, उनको वो भी बोला गया। तो ये है। बाकी कुछ दिल्ली की खबरें हैं जो कि हम इतनी इंपॉर्टेंट नहीं समझते आपके साथ डिस्कस करने के लिए। इसके बाद वही ये देखिए, ये in internet trolling to poster wars, अभी वो वही तजिंदर बग्गा जो बीजेपी के लीडर थे पकड़े गए हैं, तो उस पर बात हो रही है। चलिए बात कर लेते हैं, यहाँ पर एक अलग नई खबर है, ट्रैवल फ्री हुआ। देखिए आपको पता ही कि दिल्ली में पहले वीमेंस जो भी वर्किंग वीमेन थी या जो वीमेन थी उनके लिए ट्रांसपोर्ट पूरा फ्री कर रखा था। अभी अभी चार मई को आपको पता ही है कि लेबर डे हमारा सेलिब्रेट किया गया, तो उसमें लेबर डे के दौरान जो वहाँ के डेप्यूटी चीफ मिनिस्टर हैं मनीष सिसोदिया, उन्होंने अनाउंस किया कि आफ्टर वीमेन, वीमेन तो हम करते थे, जो कंस्ट्रक्शंस वर्कर हैं उनको भी हम फ्री ट्रैवल पास इशू करेंगे, विच टेक जो दिल्ली ट्रांसपोर्ट कंपनी है वहाँ से वो डीटीसी फ्री में बसेस से जा, आ जा सकते हैं। हालांकि बहुत अच्छा स्टेप है, बट ये स्टेप कहीं ना कहीं गवर्नमेंट के जो फंड है उस पर बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट डालेगा। उसी चीज़ को लेके ये एक्सप्लेन्ड वे में बताया गया है कि what is the scheme and how will it work. तो आपको बता दिया कि जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं मतलब जुड़े हुए, जैसे मान लीजिए कि एक मकान में बनने के लिए क्या चाहिए होता है, लेबर कौन कौन से आते हैं, पोर्टर होते हैं, पेंटर्स होते हैं, फिटर्स होते हैं, ब्लैक स्मिथ्स होते हैं, गार्ड्स होते हैं, कंक्रीट मिक्सर्स होते हैं, क्रेन्स और जो पंप ऑपरेटर्स होते हैं, बहुत सारी मतलब ऐसी चीज़ें होती हैं। आप बोल सकते हैं कि जो हमारे जो दीवारें बनाते हैं वो सारे लोग ब्लैक स्मिथ हालांकि बोल दिया, तो ये सारे लोग होते हैं जिनको अब फ्री पास इशू किया जाएगा डीटीसी के तहत और वो लोग आराम से ट्रैवल कर पाएंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अच्छा स्टेप है, बस उसके साथ साथ हमारे स्टेट की इकोनॉमी पे क्या इंपैक्ट डालेगा वो भी ध्यान में रखना होगा। हालांकि दिल्ली का सिर्फ इंटरनली एरिया है तो उसकी बात हो सकती है, तो माइट भी काफ़ी सब सक्सेस हो जाए। इसके बाद है कि हाउ, जिसके बाद देखिए मैंने बीच बीच में दे रखे जो जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं या इस स्कीम से क्वेश्चन उठ सकते हैं कि how will this scheme will be funded, कैसे मतलब इसको पूरा फंड मिलेगा, and will it not be a drain on DTC resources. आप समझ गए होंगे कि ऐसा तो नहीं कि डीटीसी जो रिसोर्सेज हैं उनको ही ख़त्म कर दे, ड्रेन मत, ड्रेन मतलब होता है कम करना, धीरे धीरे कम करना। जैसे हमारा मान लीजिए कि एक बकेट है, बकेट में पानी एक होल, छोटा सा होल कर देते हैं तो उससे निकलता रहता है ना, तो पानी जो आ रहा है वो ड्रेन हो रहा है, धीरे धीरे करके पानी बकेट से कम हो रहा है, that is the meaning of drain. तो वही है कि मान लीजिए कि बकेट में हमारा पैसा भरा पड़ा है डीटीसी का या क्या बोल सकते हैं कि दिल्ली गवर्नमेंट का, तो वो कैसे धीरे धीरे, ऐसा तो नहीं कि कम होता चला जाएगा, बाद में अदर जो और भी इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट हो वो ना कर पाए फिर दिल्ली सरकार, तो ये बात है। इसके बाद बोला जा रहा है यहाँ पर नेक्स्ट एक कंसर्न है कि why other groups avail of these subsidies, मतलब अब इतने लोगों को मिल गया है तो अदर जो ग्रुप्स हैं वो कैसे मतलब इन सब्सिडीज़ को अवेल कर पाएँ, what kind of money are we talking about here, तो कौन सी ऐसी मनी की बात कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि बताया गया, काफ़ी एक्सप्लेन वे में हमने आपके साथ ये डिस्कस कर लिया। चलिए बात करते हैं फिर से ये गवर्नमेंट और पॉलिटिक्स बात हो रही है राणा कपल्स की, मैंने आपसे बात बताया जो सेडिशन लॉ में हुए थे, तो पूरा बात आपको समझ में आ गई होगी। इसके बाद यहाँ पर एक खबर है, collegium clears fifteen names for elevation as H high court जजेस सेवन फॉर दिल्ली। ठीक है, कॉलेजियम बस इस, इस टॉपिक को से मैं लाया हूँ कि माइट बी क्या है, श्योरली आप सबको पता होगा, बट कॉलेजियम के बारे में बताना था कि कॉलेजियम एक ऐसा सिस्टम है जिससे कि मतलब एक मतलब इंटरनल सिस्टम है अपना, जो कोर्ट होते हैं हमारे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट, जो कि जजों की नियुक्ति करते हैं, तो जज खुद में आपस में नियुक्ति कर लेते हैं ड्यू टू देयर मान लीजिए कि सीनियरिटी या उनका जो वर्क वर्क एक्सपीरियंस है उसके तहत। तो कॉलेजियम अगर पूछा जाए तो ये एक प्रोसीजर है जो कि मतलब चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया के द्वारा हेडेड होता है और एक लोग जो हाई कोर्ट में हमारे या सुप्रीम कोर्ट में जजेस होते हैं उनको चुनाव या उनके चयन के लिए, ठीक है। चलिए इसके बाद बात करते हैं India Italy call for cessation of Russia Ukraine hostility, ठीक है। तो वही है कि अब इंडिया और इटली दोनों आपस में आए हैं, बैठे हैं, बात की, तो उन्होंने कहा है कि अब बहुत हो गया, चलो हम आपस में बात करते हैं और सोचते हैं कि जो यूक्रेन की मतलब रसिया की हॉस्टिलिटी, दोनों एक दूसरे पर हॉस्टाइल मतलब होता है कि दिमाग ख़राब हो जाना, एकदम से कूद जाना, समझ रहे हो ना, <laughs> वही हॉस्टाइल का मतलब होता है लड़ झगड़ा कर लेना, अपना मूड ख़राब करके झगड़ा कर लेना। तो इस तरीके से हो रही तो बात हुई है। अभी हमारे जो एक्सटर्नल मिनिस्टर हैं एस जयशंकर, वो मिले हैं इटालियन काउंटर पार्ट, मतलब जो इटालियन एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर होते हैं उनसे, लुइगी डी मायो। तो बातें हुई हैं, इस बात पे बात कर रहे हैं की हैं कि ऐसा करते हैं। चलिए नेक्स्ट है India UN envoy to Dutch diplomat don't patronise. देखिए ये कहानी क्या है, बात ये हुई कि आपको पता ही कि रसिया और यूक्रेन में अलग अलग मत हैं, कहीं ना कहीं इंडिया न्यूट्रल है, लोगों को लगता है कि इंडिया रसिया का सपोर्ट कर रहा है, बीइंग न्यूट्रल कुछ नहीं कर रहा है। होता ना कभी कभी कि हम कभी किसी किसी का साथ नहीं देते, फिर भी आ, मतलब लोग सोचते हैं कि हम किसी का साथ दे रहे हैं, हमारा चुप रहना भी किसी न किसी का साथ होता है। तो बस वही चीज़ है, तो लोगों को लगता है। तो यही बात है कि जो अभी इस तरीके से नीदरलैंड में हमारे जो डिप्लोमेट्स थे उनसे हाथापाई हो गई। पेट्रोनेज मतलब होता है संरक्षण करना, तो बोला गया कि जो आपके डिप्लोमेट थे उनको संरक्षण मत दीजिए। हाथापाई का मतलब कि धक्का मुक्की कर ली एक दूसरों, जो भीड़ में गए, बातें चीतें हो रही होंगी, बातचीत होती है ना, तो डिस्कशंस हो रहे होंगे, तो वहाँ पे धक्का वो ही होता है कि इतने बड़े बड़े लोग भी इस तरीके से एक्ट करेंगे तो कहीं ना कहीं जो समझदारी है उस पर उंगली उठेगी। तो बड़े बड़े लोग हालांकि मामला संभाल लिया, बट इंडिया ने बोला है कि आप आपके जो डच डिप्लोमेट थे उन्होंने धक्का मुक्की शुरू की थी और आप उनको संरक्षण मत दीजिए, उनका बचाव मत कीजिए, ये एक बात है। इसके बाद है यहाँ पर एक चीज़ है कि एक आपको पता ही है कि उत्तर प्रदेश में लाउड स्पीकर इशू बहुत चल रहा है। हालांकि मैं बच रहा था इस इशू से कि क्या ही बताएं, पूरा प्योरली ये कहीं ना कहीं पॉलिटिकली इन्फ्लुएंस्ड है, बट फिर भी आज खबर है ये तो आपके साथ डिस्कस कर लेते हैं। एस सी सेज, एस सी मतलब आपको पता ही high court, high court Uttar Pradesh का कहाँ है, इलाहाबाद में। ये चीज़ें आपको लिंक रखनी है, ठीक है। अगर उत्तर प्रदेश की बात हो रही है और मैंने बोला एस सी सेज, तो समझ जाना है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट ने कहा है। उत्तर प्रदेश की बात चल रही है, एस सी सेज का मतलब ये नहीं है कि दिल्ली की हाई कोर्ट बोलेगी, जिस स्टेट की बात हो रही होगी उस स्टेट का हाई कोर्ट का वो होता है, ठीक है। अभी जैसे पंजाब का होता, बोला कि पंजाब का, तो पंजाब का चंडीगढ़, तो इस वजह से ऐसे आपको रखना है। तो एस सी सेज कि जो loud speaker in mosque, mosque मतलब मस्जिद होता है हमारा, वो फंडामेंटल राइट नहीं। एक्चुअली हुआ क्या था कि ये अभी आपको पता है कि बहुत सारे ये हटाए जा रहे हैं, जो भी लाउड स्पीकर हैं, नॉट इवन मॉस्क से, वो मंदिरों से भी हटाए जा रहे हैं। और ये बहुत अच्छा स्टेप है कि आप सर्वधर्म को एक समान मानते हुए जहाँ से भी आपको लगता है कि दिक्कत हो सकती है हमारे आम जन को, तो उससे हटाए जा रहे हैं और काफ़ी लोग इसका स्वागत भी कर रहे हैं। तो इसमें एक ताहिर, सॉरी इरफान करके थे, उन्होंने एक मतलब प्लिया की अपना रखा और उन्होंने केस फाइल किया कि मतलब ये तो हमारा फंडामेंटल राइट है। तब हाई कोर्ट ने कहा कि अरे भाई कहाँ हो आप, लाउड स्पीकर मॉस्क में चलाना हमारा फंडामेंटल राइट नहीं है, तो उन्होंने क्लियर करके बता दिया, ठीक है। तो ये था। इसके बाद चलिए बात कर लेते हैं हम यहाँ पर आदित्यनाथ Visit, आदित्यनाथ आपको पता ही उत्तर प्रदेश के सीएम जी हैं, रिव्यू राम टेम्पल कंस्ट्रक्शन, बस ये खबर ही बहुत है, आपको पता ही कि वहाँ पे गए होंगे तो बहुत देख रेख की होगी। इसके बाद यहाँ पर एक बड़ी खबर है, आपको पता ही कि रसिया यूक्रेन कन्फ्लिक्ट चल रहा है। कन्फ्लिक्ट मतलब झगड़ा होता है, ठीक है, <laughs> हालांकि झगड़ा कन्फ्लिक्ट झगड़ा ही होता है, बट बड़े मामले में इसको युद्ध बोल सकते हैं और लड़ाई बोल सकते हैं, जंग बोल सकते हैं। तो अभी क्या कि रेलवे ने खुद सोचा है कि बहुत हो गया यार, छोड़ो, अब हम रसिया सिया पे डिपेंडेंट या यूक्रेन पे डिपेंडेंसी कम करते हैं। तो वंदे भारत जो ट्रेन है, आपको पता ही होगा, बहुत ही वेल फैसिलिटेड ट्रेन है ये, उसके जो व्हील्स होंगे अब वो रेलवे खुद मैन्युफैक्चर करेगा बाई ओन, ठीक है। तो ये एक अच्छी खबर है हमारे देश के विकास के लिए। इसके बाद यहाँ पर आपको पता ही है कि जो पाँचवा संस्करण है नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे का एन एफ एच एस फाइव, उसका कुछ डेटा फिर से रिलीज हुआ है और इसमें बोला गया है कि जो अंडर एज मैरिज है, मतलब बिलो एट, आपको पता ही है कि लड़कियों की अठारह और लड़कों की इक्कीस साल एज है, तो उसमें बोला जा रहा है कि जो अंडर एज मैरिज है उसका बहुत ज़्यादा डाउनफॉल हुआ है, मतलब बहुत ज़्यादा केसेस कम हुए हैं। हालांकि कुछ ऐसे स्टेट हैं जो अभी भी नहीं मानने पर उतारू हैं, जैसे कि त्रिपुरा, अगर आप देखें वीमेन में एन एफ एस फोर रेड से है और एन एफ एच एस जो है फाइव वो जो ब्लू कलर है उससे दिया गया है। तो त्रिपुरा में पहले तैंतीस परसेंट था बट अभी चालीस परसेंट। कुछ स्टेट्स हैं ये पाँच छः, त्रिपुरा, मणिपुर, पंजाब, असम, वेस्ट बंगाल एंड मेघालय, इनमें रेशियो बढ़ा है बट अदर और सारे जगह कम कर दिया गया है, कम हुआ है, जो कि अच्छी खबर है। तो इन ये स्टेट भी धीरे धीरे इस पर काम करेंगे। बाकी यहाँ पे कुछ ऐसी खबरें हैं, कभी किसी के प्यार में शादी की और फिर बाद में मार दिया, ये एक खबर थी। और फिर इसके बाद बोला कि <laughs> ईद की शॉपिंग करवाने के लिए चैन बेच दी थी। ये तो चीज़ें होती हैं, प्यार इस हद तक होता है कि सब कुछ बेच देते हैं, फिर प्यार इतना भी होता है कि मार भी देते हैं। इस, ये कौन सा प्यार होता है। चलिए इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि once declare Indian person can't be tried again for being foreigner, high court. बात है अगरतला की, तो गुवाहाटी हाई कोर्ट ने कहा है, एक बेंच हुई तो एक बंदा फॉरनर आया, उसने कहा कि मुझे इंडियन जो क्या कहते हैं सिटीजनशिप है वो चाहिए। ठीक है, आप जो क्राइटेरिया फुलफिल होता है, जो क्राइटेरियाज बने हैं वो आपने फुलफिल किए सेवन ईयर्स रहने का और जो भी है आपको मिल गया। तो इसके बाद बोला गया कि अगर आप फिर से चाहेंगे कि हम फॉरनर हो जाएं तो नहीं होंगे, ये बार बार की नौटंकी नहीं चलेगी, ठीक है। <laughs> मतलब ये तो मैं आपको ऐसे लेमन लैंग्वेज बता रहा हूँ, बट हाई कोर्ट का यही कहना था कि अब अगर एक बार आप इंडियन हो गए, मतलब देखिए अगर आप इंडियन हैं आप फॉरनर हो सकते हैं, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आप फॉरनर थे फिर आप इंडियन हुए फिर आप चाहते हैं कि आप फॉरनर हो जाएं, तो ये नौटंकी नहीं चल रही है भाई, ये क्या है, मतलब ये मजाक बना रखा है क्या? <laughs> छोटी बच्ची हो क्या, समझ रहे हो ना आप। तो वही चीज़ है कि ये कोई इंस्टीट्यूशंस हैं जिनमें बहुत ज़्यादा वर्कफोर्स काम करता है और बहुत ज़्यादा चीज़ें यूज होनी पड़ती हैं, बहुत कुछ सोचना पड़ता है किसी को सिटीजनशिप देने और लेने के लिए, छोड़ने के लिए। तो आप अगर एक बार आप हो गए तो फिर आप फिर आप सोच समझ के होइएगा, ये कहने का मतलब है। चलिए इसके बाद नेक्स्ट है कि साइक्लोन ब्रेविंग।
in Bay of Bengal. तो ब्रेविंग का मतलब होता है बनाना। अगर स्पेसिफिक हम बात करें, जो ये वर्ड है ब्रेविंग, इसकी इसकी मतलब होती है शराब बनाना। शराब मतलब होता है कि गोल गोल घूम के काफ़ी वो से होता है। तो वेस्ट बंगाल में बहुत दिन बाद मतलब आईएमडी जो हमारा है इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, उसने बोला है कि साइक्लोन बन रहा है और देखते हैं कितना इम्पैक्ट डालता है वो, हम क्या कहते हैं हमारे उस कोस्ट कोस्टल एरिया पे। चलिए बात कर लेते हैं एक्सप्लेन में कि एक्सप्लेन में क्या क्या है। तो यहाँ पे है rules for inter state arrest. देखिए मैंने आपसे बात की थी ना कि जब जो अभी तजिंदर सिंह बग्गा थे जिनको अरेस्ट किया गया है, उन अब बताया जा रहा है, इसमें पूरा डिटेल में बताया गया है कि क्या क्या कैसे कैसे होता है। अगर आपको ये आपको पता ही pdf पढ़नी है तो डिस्क्रिप्शन में BPositive PRASHANT करके लिंक दिया हुआ है मैंने Telegram channel का, या तो आप वहाँ पे Telegram में जाइए, वहाँ पे सर्च करिए BPositive PRASHANT। याद रखिए ना है वहाँ पर सिर्फ बी है, बी ई नहीं है, सिर्फ बी है। और आपको वहाँ पे डेली दैनिक जागरण और इसकी pdf मिल जाएगी, आप सुकून से वहाँ पे पढ़िए जाके। इसके बाद मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको बता देता हूँ, आपको बताया कि इंटर जो स्टेट अरेस्ट होता है वो कैसे होता है, मैंने आपको बता चुका हूँ। बहुत सारे केसेस हैं, जैसे दिशा रवि अरेस्ट हुए थे, जिग्नेश मेवानी अरेस्ट हुए थे, ठीक है, ये और लिका लियाकत शाह, मनमोहन मिश्रा, तो ये सारे लोग हैं जो कि एक स्टेट से दूसरे स्टेट की पुलिस ने उनको अरेस्ट किया था। तो ये पूरी बात है, मैंने आपको बता भी दिया, ठीक है। इसके बाद है रसिया, ये यहाँ पर ये बहुत अच्छा आर्टिकल है, मैं आपको साथ काफ़ी मतलब डिटेल में इसको डिस्कस करना चाहूँगा। Russia's victory day and why all eyes are on it. देखिए रसिया क्या करता है, नाइन्थ ऑफ मे को हर साल अपना विक्ट्री डे मनाता है। जैसे हम अपना इंडिपेंडेंस डे मनाते हैं ना, ऐसे रसिया अपना विक्ट्री डे मनाता है। तो विक्ट्री डे किस उपलक्ष्य में मनाता है, मतलब किस ओकेज़न में मनाता है, वो इस वजह से कि वर्ल्ड वॉर टू ख़त्म हुआ था 1945 को, तो नाइन्थ ऑफ मे को जर्मनी का पता ही कि नाजी साम्राज्य जो था एकदम से ख़त्म हो गया था। तो एट दैट मोमेंट वो लोग अब इस डेट को अपने आप को विक्ट्री डे के रूप में मनाते हैं। समझ में आ गया। अभी क्या है कि सबकी आंखें, इसके ऊपर मीनिंग क्या हुआ, Russia's victory day and why all eyes, सबकी आंखें इस पर क्यों हैं, हर साल मनाता था तो इस बार क्यों है। तो इस बार जो मतलब लोग हैं उनको डर है, मतलब दे फील कि ऐसा ना हो कि that could turn out to be different this year, because Ukraine से वॉर हो ही रहा है, हो सकता है कि रसिया इस चीज़ को और इन्हेंस करे और एक बहुत ही खतरनाक तरीके से मतलब इसको रिप्रेजेंट करके दिखा दे कि मतलब वो रसिया यूक्रेन को तहस नहस और मतलब वॉर को नेक्स्ट लेवल तक एक्सटेंड कर दे इसको दिखाने के चक्कर में। क्योंकि इस ये विक्ट्री डे में क्या होता है कि ये अपनी पूरी सैन्य क्षमता जो उसकी मिलिट्री पावर है उसको एक्सप्लोर करता है, उसको दिखाता है पूरे विश्व को। तो हो सकता है कि वो पास का ही मामला है, अपने सैन्य क्षमता को दिखाते दिखाते यूक्रेन पर और बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से युद्ध करने लगे। दिस इज़ द रीज़न कि सारे लोग इस विक्ट्री डे को देख रहे हैं। अभी आपको समझ में आ गया रसियाज विक्ट्री डे क्या है और सबकी निगाहें इस पर क्यों लगी हैं। इसके बाद मैंने आपसे बात डिस्कस शायद नहीं किया, बता देता हूँ कि अब डिलिमिटेशन होता है। तो डिलिमिटेशन अभी हुआ है कहाँ का, जे एंड के का, तो वहाँ पर बताया गया कि कितनी सीट्स क्या होती हैं। तो उसमें बोला गया कि एक पर्सन का zero point eight vote count करके डील किया गया है। चलिए बात कर लेते हैं मुद्दे की कि डिलिमिटेशन क्या होता है। तो डिलिमिटेशन अगर सिंपल भाषा में बोलें तो डिवाइडिंग लाइन और बाउंड्रीज। अब देखिए हमारा देश जो है उसकी हम लाइन बाउंड्रीज तो चेंज नहीं कर सकते, हालांकि बीच बीच में जैसे हमारे उत्तर प्रदेश का बाइफर्केशन हुआ, मध्य प्रदेश का हुआ, बिहार का हुआ, इधर पहले बहुत सारे जो स्टेट्स थे उनको यूटी बनाया गया, यूटी थे बहुत सारे स्टेट्स बनाए गए, जैसे कि हमारा हिमाचल प्रदेश पहले यूटी था, बाद में इसको स्टेट बनाया गया, गोवा पहले हमारा यूटी था, बाद में इसको स्टेट बनाया गया। तो इस तरीके की चीज़ें होती रहती हैं। डीलिमिटेशन क्या होता है? डीलिमिटेशन हम करते हैं जो हमारी कंस्टिट्यूएंसी होती है ना, जैसे लोकसभा और राज्यसभा की जो सीटें होती हैं ना, उनको डिलिमिट करते हैं। कैसे? उनके एरिया को घटाते बढ़ाते हैं, कम ज़्यादा करते हैं, क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती है, रेशियो बढ़ता है, रेशियो अलग अलग होता है भाई। एक जगह की पॉपुलेशन दूसरी जगह की पॉपुलेशन बराबर नहीं बढ़ेगी ना, कहीं ज़्यादा होगी कहीं कम होगी। तो जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स होता है हमारे लोकसभा या राज्यसभा में, या हम बोल सकते हैं विधानसभाओं में, तो उसको सेम रखा जाता है। ऐसा नहीं होता कि किसी एक कंस्टिट्यूएंसी में एक करोड़ लोग हों, किसी दूसरी कंस्टिट्यूएंसी में पता चला कि पाँच लाख लोग हों, ऐसा नहीं होता। तो उस चीज़ को मैनेज करने के लिए डिलिमिटेशन किया जाता है। समझ में आ गया ना आपको कि एक बोल सकते हैं कि हम वर्चुअल लाइन खींच देते हैं। जैसे मान लीजिए कि मैं उत्तर प्रदेश का हूँ, उत्तर प्रदेश के अगर मैं इलाहाबाद सिटी से बिलोंग करता हूँ, तो इलाहाबाद में अगर तेरह विधानसभा की सीटें हैं तो उनको वर्चुअली बता दिया जाता है ना कि ये एरिया यहाँ का हो गया, यहाँ का ये एरिया हो गया, यहाँ का ये एरिया हो गया। अब ये डिलिमिटेशन क्या होता है कि हर टेन ईयर्स में चेंज होता रहता है। टेन ईयर्स मतलब क्या होता है कि जब जब हमारा सेंसस होता है, टेन ईयर्स में आपको पता है सेंसस होता है, तो जैसे ही सेंसस होता है उसी तरीके से हमारी जो बाउंड्रीज होती हैं जो कि हमारी कॉन्स्टिट्यूशंस के लिए बनी होती हैं, मतलब जो हमारे जो चुनाव होते हैं, लेजिस्लेटिव असेंबली हो गई या हमारे जो क्या कहते हैं इसका लोकसभा के चुनाव हो गए, इसके लिए तो एक वर्चुअली बना दिया जाता है दस साल बाद, वो उस पूरी श्रृंखला को क्या बोलते हैं, डिलिमिटेशन। आपको समझ में आ गया होगा। डिलिमिटेशन की बात करें तो डिलिमिटेशन जो प्रोसीजर है वो आर्टिकल 82 याद रखना है कि 82 के तहत, इसमें शायद दिया भी होगा, 82 के तहत डिलिमिटेशन गवर्नमेंट जो बॉडी है वो इम्पोज करती है कि भाई अब डिलिमिटेशन होना है। इसके बाद बात करते हैं कि 170 जो है, आर्टिकल 170 कॉन्स्टिट्यूशन का, वो बताता है, मतलब या उसमें दिखाया गया है कि कंपोजिशन ऑफ जो लेजिस्लेटिव असेंबली होती है उनका कि कितनी कंपोज, मतलब कितने, जैसे अभी मान लीजिए कि आ, हमारा नया वो बना है लद्दाख यूटी, तो इसका अलग से फिर एक कमेटी बैठती है। तो आर्टिकल 170 के तहत ही जो लेजिस्लेटिव असेंबली होगी, हालांकि वहाँ पर लेजिस्लेटिव असेंबली नहीं है, हम जे एंड के की बात कर लेते हैं, जम्मू एंड कश्मीर की, वहाँ पर अभी बोला जा रहा है ना, तो वहाँ पर है, तो वहाँ के फिर बैठ के लोगों में तो वन आर्टिकल 170 के तहत कमेटी बनाई गई होगी और फिर उनकी सीट्स बताई गई होंगी कितनी सीट्स बनेंगी। एक बार सीट्स बन जाती हैं उसके बाद डीलिमिटेशन जो होता है वो आर्टिकल 82 के तहत होता है। I hope आपको समझ में आ रहा होगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। तो डीलिमिटेशन और ये सब क्या है उसके बारे में आप समझ में आ गया होगा। तो उसी में बोला जा रहा है कि जो अभी जे एंड के का डीलिमिटेशन हो रहा है that is not up to the mark, वो अच्छा नहीं है, सेंट्रल अपने फ़ायदे के लिए कुछ कर रहा है, ये अपने अपने हैं। तो हबीस ब्राबू द्राबू जी ने लिखा है तो उनका थोड़ा कंसर्न है कि और अच्छे से होना चाहिए था, हुआ नहीं अच्छे से। <laughs> काफ़ी ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ आपका, बट कोई बात नहीं, मज़े के साथ पढ़ते रहिए। इसके बाद यहाँ पे है कि श्रीलंका हमको पता ही थी काफ़ी दिन से परेशानियाँ चल रही थी, तो वहाँ पे प्रेसिडेंट ने अभी इमरजेंसी डिक्लेयर कर दी है। उनका कहना है कि जो मतलब पब्लिक सिक्योरिटी और इसेंशियल चीज़ें सर्विसेज जो मेंटेन बनी रहें, इस वजह से हमने इमरजेंसी लगाई है। काफ़ी दिक्कत में है श्रीलंका वैसे। हाँ, बाकी इधर बात कर लेते हैं कि यूक्रेन भी अब काफ़ी ऑफेंसिव हो गया है, आपको पता ही है। जो मरियुपोल करके एक जगह थी उस पर बहुत खतरनाक युद्ध चल रहा है। कब ख़त्म होगा ये युद्ध समझ नहीं आ रहा। सारे देश, सारे देश क्या मतलब सारे विश्व के देशों की जान हलक पे है। बाकी ये रिव्यूज़ में कुछ मूवीज़ के बारे में बताया गया है, झुंड हो गई या इसी तरीके से जो मूवीज़ हैं, तो अगर आप, अगर आप देखने के शौकीन हैं तो आप मूवीज़ भी देखिएगा, डायलॉग भी हीरोपंती टाइप याद रखिएगा, छोटी बच्ची हो गया टाइप, और अपने आप को एंटरटेन के साथ साथ इन्फॉर्मेशन से लेस रखिएगा। होता नहीं है कि हम अपने औजारों से लैस, सैन्य के औजारों से लैस होता है, तो स्टूडेंट होता है वो किससे लैस होना चाहिए? इन्फॉर्मेशन से, बस that's all. तो हमें इन्फॉर्मेशन से लैस होना है। चलिए बात करते हैं इकोनॉमी की। तो इकोनॉमी में बोला जा रहा है कि जो फूड प्राइसेस हैं वो आपको पता ही है कि काफ़ी हाई होने वाले हैं, तो दैट में फ्यूल मतलब ये बढ़ा सकता है इन्फ्लेशन, जो महंगाई होती है अप टू 7.7%। तो काफ़ी दुखद है। दुखद क्या, वही काफ़ी लोग ऐसे हैं हम अब हमारे देश में जो कि काफ़ी चीज़ों से मोहताज रहते हैं और इस तरीके से महंगाई आएगी तो उनके लिए और दिक्कत हो जाएगी। चलिए बात कर लेते हैं यहाँ पर fifth largest IT company in the marketing L and T Infotech Mindtree set to merge. तो इन्फोटेक एल एन टी तो आपको पता ही होगा, एल एन टी और माइंड जो ट्री करके एक दो कंपनियां हैं ये आपस में मर्ज कर रही हैं। सिंपल सी एक खबर है। मुझे सिर्फ आपसे ये बताना था कि ये फिफ्थ लार्जेस्ट कंपनी थी, तो बाकी टॉप की फोर जो है वो कौन कौन सी हैं। तो टी सी एस जो है वो सबसे टॉप पर है, इन्फोसिस दूसरे नंबर पर है। टी सी एस का मतलब पता है क्या होता है? टी सी एस मतलब होता है टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज, टाटा समझ गए ना? हाँ, वही टाटा जो आजकल सब कुछ खरीद रहा है। <laughs> हाँ, I P L भी टाटा ही करा रहा है, ठीक है, I P L की फ्रेंचाइजी भी।